प्रिय जग्यासू मित्रों दर्शन का विशे जो भारत में विक्षित हुआ दर्शन शब्द काई अर्थ है यधार्थ को जानना यधार्थ को समझना जो सकते है उसको जानो उसे देखो उसका साक्षातकार करो सकते का साक्षातकार ही दर्शन है बहुत तरह के विचार भारतिय भूमी पर भारत की इस पवित्र भूमी पर विक्सित हुए बहुतर की विचारधारा बुद्ध की महावीर की आदिगुरू संकराचारे की उपनिशदों से शास्त्रों से वेदों से जो विचारधारा हैं जो विक्सित हुई अगर हम बुद्ध और महावीर की भी बात करें तो यद्ध पी बुद्ध और महावीर को नास्तिक दर्शन में गिना जाता है परन्तु उसका भी जो विकास हुआ है उसका आदिगुरू वेद ही है उपनीशदों का विकास जो हुआ उसका आधार भी वेद है और फिर उपनीशदों से ब्रह्म सुत्र की रशना हुई ब्रह्म सुत्र से वेदांत दर्शन का प्रसार हुआ विस्तार हुआ तो चर्चा हम वेदांत पर कर रहे थे आदिगुरू संकराचारे के विचारों पर उनके तरकों पर किस प्रकार से उने अपनी तरक रखे और मुध्य रुप से वह जो समय था बुद्ध की विचारदारा का प्रसार था, बुद्ध मत्ध का प्रसार था लेकिन बुद्ध मत्ध क्या गलत था अगर हम आदी गुरु संक्राचारे के दर्शन को समझने का प्रयास करेंगे तो हम पाएंगे कि बुद्ध के मत से बहुत कुछ मिलता जुलती ही बाते थी बाध्य विद्वानों का अगर किसी ने सबसे ज़्यादा खंडन किया तो वो मिमानसा दर्शन पुर मिमानसा के कुमारिल भट हुए जिहों ने शबरभास से दिया था मिमानसा भास से सुत्रों को लिखा कई गरंद लिखे कई गरंदों के रशना कुमारिल भट जी के द्वारा प्रभाकर मिश्र जी के द्वारा जोग हुए उनसे बाध्य विचारधारों का भी खंडन हुआ आदी गुरु संकराचारे के विचारों से भी हुआ तो प्रशनी ये उठता है कि खंडन की आवशक्ता क्या पड़ी बुद्ध के विचारों का खंडन क्यों किसली होना ही नहीं चाहिए मेरे अपने विक्तिगत विचारधारा के अनुसार क्योंकि बुद्ध ने कुछ गलत का हुँ समाज को कोई गलत सिचा दी हो ऐसी तो कोई बात थी नहीं तो फिर खंडन किसली बुद्ध का काट किसली क्या आवशक्ता पड़ गई कुमारिल भट को की उन्होंने बहुत दिव मत्ध का काट करना शुरू कि आवशक्ता पड़ गई आदी गुरु संक्राचारे को कि उनके निशाने पर भी मुख्यरुप से बहुत दर रहते थे यद भी उस समय बहुत सारे लोगों ने आदी गुरु संक्राचारे को छद्म बुद्ध भी माना डिस्गाइस बुद्धा के नाम से भी हो जाने जाते क्यों? बुद्ध की ही विचार धारा को नए तरीके से वैदिक मत्य के अनुसार वेदू के प्रमान के अनुसार रखने का प्रयास कुछ लोगों का मानना ऐसा है आदी गुरु संकराचारे के विश्य में कि आदिगुरु संकराचारे ने बुद्ध जैसी ही विचारधारा को वैदिक प्रमानों के साथ प्रस्थुत किया शंकराचारे के विचार ही यह बात प्रमानित कर देते हैं कि बुद्ध का बुद्ध मत्य की विचारधारा जिसको आज बुद्धिजम कहते हैं आज एक अलग धरम के रूप में माना जाता है यह दिपी धरम तो एक ही है कैसे एक होता है धरम और यह जो नाम है यह मत हैं यह संपरदाय हैं लेकिन धरम तो एक ही हुआ करता है तो हम इस तथ्य को समझने का प्रयास करते हैं कि खंडन की आवशक्ता क्यों पड़ी क्या आवशक्ता थी कि कुमारिल भट ने अचारे कुमारिल भट ने बौध विद्वानों को अपना निशाना बनाया बौध अचारियों को अपना निशाना बनाया नालंदा के कुल पती से जाकर कुमारल भट ने शास्तरार्थ किया था और शास्तरार्थ में पराजित भी किया था क्या वो शक्ता पड़ी आदिगूरु संकराचाय को बहुत मतो पर अपना वो करने का, अपना मत देने का, तरक देने का या फिर जो कुस्तके लिखी गई उनमें इस प्रकार का वर्णन जब एक ही विचारधारा थी तो खंडन, मंडन, तरक, वितरक, कुतरक का कोई मतलब नहीं बनता लेकिन होता क्या है इस बात को समझेगा आज हम जिस विशय पर चर्चा करने वाले हों हम उसकी भूमी का बना अभी उस विशय पर हम आये नहीं है, होता क्या है कि कोई मत जब चलता है महापुरुष आते हैं, दिवविपुरुश आते हैं, वो कोई अपने अनुभव से, अपने साधना के अनुभव से, अपने ज्यान से, जो वो जानते हैं, जिन सुक्षन तक्तों का साख्षात कार क इसके बारे में समाज को बताते हैं ताकि मनुष्य जीवन अच्छा हो सके, सुन्दर हो सके, जीवन अच्छी तरह से हम वैतित कर सके, हमारा जीवन और अच्छा हो, हम जीवन को समझ सके, मृत्यू के रहसे को जान सके, इस उद्देश से वो बताते हैं, लेकिन अनुयाई ज होते हैं जो followers होते हैं वो उसको अपने धंग से पकड़ते हैं और बाद में जाकर विक्रतियां आनी शुरू हो जाती हैं उन्हीं मत को लेकर क्योंकि हर तक्थ्य के दो पहलू होते हैं नकरात्मक और सकरात्मक हम उसको किस प्रकार से ग्रहन करते हैं यह बहुत ही सुक्ष्ण विशय है यह और यथार्त है कि कोई बात माले जी एक शब्द है एक वाक्य है घूस लेना देना मना है अब किसी ने इसको पकड़ा सारे शब्द अक्षर वही रहेंगे घूस ले ना देना मना है घूस ले ना देना मना है लेना को तोड़ दिया, ले कर दिया, ना कर दिया बात बदल गे बात बदल गे तो लोग गुरु आग्या या फिर महापुरुशों की बातों को कई बार इस तरह से ले लेते हैं और जब इस तरह से बातों को ले लेते हैं तो फिर होता क्या है कि समाज में विक्रती आती है उन्ही बातों के कारण उन्ही तथ्थों के कारण विक्रती आती है और जब विक्रती आती है तो फिर आवशकता होती है कि उन तक्थों का ही खंडन हो जब खंडन होता है तो सत्य क्या है कि वो तक्थे अपनी पूर्णता को प्राप्त करते हैं अपने ही खंडन से ये बड़ी ही रहस्यमई बात है ये कौन सी बात होई कि जिसका खंडन हो गया वो अपनी उलुता को प्राप्त कर लेगा लेकिन समझने की आवशक्ता है इस प्रकार से बुद्ध जो चाहते थे वही कारे आदिगुरु संकराचारे कर रहे है सत्य तो ये है वही कारे आचारे कुमारिल भट करना चाहते बुद्ध के आदर्शों को ये स्तापित करना चाहते लेकिन बहुत लंबे समय से बौध्यमत्य का प्रसार और बौध्यमत्य एक राजनिति का हथ्यार बनके रह गया था राजनिती का हथगंडा उसके नाम पर राजनिती चलती थी जो वहां से कह दिया गया वो सही हो गया हिंसा भी होती थी बुद्ध हिंसा के प्रचारत से और उनके नाम पर हिंसा कर देना राजनिती में एक्सर ऐसा होता है कुई बड़ी बात नहीं है तो इसी प्रकार से शंकराचारे का जब मत विक्सित हुआ तो उसमें जो बाते थी अद्वाइत वेदान्द की आयमात्मा ब्रह्म अहम ब्रह्मास्मी मैं ही ब्रह्म हूँ ये संपुल संसार मिथ्या है और माया है इसके चक्कर में मत पड़ो और वो अद्वाइत प्रमात्मा अद्वाइत है ब्रह्म अद्वाइत है उसके जैसा दूसरा कोई नहीं है वह निर्गुन है निराकार है उसके अंदर कोई गुन नहीं है इसलिए हम ब्रह्म को मानते हैं हम किसी यह दपी आदि गुरु संकराचार को आप पुनता पढ़ेंगे गंभीरता से पढ़ेंगे तो वहाँ पर हर तक्ठे का उत्तर दिया हुआ है लेकिन समाज में एक प्रसार हुआ ब्रह्मवाद और मायावाद का कि यह संसार मिथ्या है यह संसार माया है कि संसार में कुछ नहीं रखा है ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या यह विचारधारा प्रसारीत हो इसलिए छोड़ो संसार को, घर बार छोड़ो, सब को छोड़ो और ब्रह्म के उपासना में लग जाओ, अहम ब्रह्मास्मी स्वयम को ही ब्रह्म मानना सुरू कर दो, इस तरह की विचारधारा का प्रयास अद्वैत के अनुयाईयों के द्वारा होने लगा, और जब इस तरह क विचारधारा का प्रिसार होने लगा, यह दपी बाते सकते हैं, लेकिन ब्रह्म आधर्ष के रूप में हैं, यह थार्थ के रूप में नहीं है, यह गुर बाते हैं, अब ब्रह्म आधर्ष के रूप में हैं, लेकिन ब्रह्म जो है, उस ब्रह्म को बिना ब्रह्म बने कोई क एह है कि अहम ब्रह्मास में सब कुछ तो ब्रहम् dość ही है, आतमा भी ब्रहम् dość अंतमा ब्रहम तो फिर यह संसार तो मिथ्या है इश्वर की बाते भगवान को मानना भी मिथ्या है। देवी देवताओं को मानना भी मिध्या, कुछ इस प्रकार की बाते अद्वाइत के अनुयाईयों में, जो अपने आपको अद्वाइत का अनुयाई मानते थे, उनमें ये बाते प्रसार होने लगी और लगबक कई वर्स, पांसो वर्स निकल गए. उस समय जब इस तरह की बातों का प्रसार अत्यदिक हो गया, सब कुछ माया कह देना, संसार को माया बोल देना, परिवार को माया बोल देना, सब कुछ माया है, माया है, भगवान भी माया में है, इश्वर भी माया में है, सत्य तो ब्रह्म है, ब्रह्म सत्यम जगन मित्य है, ल इन तिनों का भियत बताया और पारमार्थिक सत्ता में ब्रह्म को बताया विवारिक सत्ता में नहीं बताया विवारिक सत्ता में आदिगुरु संक्राचार ने इश्वर की सत्ता स्विकार की है लेकिन उसको भी इस विवारिक सत्ता में नश्वर बताया है ब्रह्म को ब्रह्म सबकुछ ब्रह्म ही है भाई, फिर क्या फरक करना, क्या वो करना, एक विकृति सी समाज में फैलने लगी, क्योंकि बिना ध्यान के किसी तक्तिक को सिलकार किया थी उपासना का मार्ग, ध्यान का मार्ग, अधियर्श गुरू संकराचार रहे दिया था लेकिन अद्वाइत वेदांत के अंदर बाते तो सारी बताएए गये लेकिन किसी खास चीज़ पर ज़्यादा फोकस, ब्रह्म, निराकार है उस पर फोकस ज़्यादा, लेकिर उस निराकार पहुँचने का जो मार्ग है उस पर फोकस कम रह गया और कोई भी विक्ति बोल देता अहम ब्रह्मासमी मैं ही ब्रह्मा तो अब ये जब विचार धाराय जब आने लगी तो इसमें एक विक्रती आ गई समाज के अंदर और इसे विक्रती को दूर करने के लिए हम उन्हें अवतार कहें हमने अन्शा अवतार कहें किस रूप में किताबों के अंदर बहुत कुछ लिखा जाता है स्वामी रामा नुजाचारे इस धर्ती पर आते हैं और स्वामी रामा नुजाचारे यदपी जब हम रामा नुजाचारे को पढ़ते हैं विशिष्टा अद्वाइत जब हम विशिष्टा अद्वाइत का अध्यन करते हैं तो विशिष्टा अद्वाइत में कुछ बाते बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसमें खंडन मिलता है अद्वाइत मत का जो शंकर के द्वारा आदेगुरु संकराचारे के द्वारा जो अध्वाइत मत प्रस्तूत गया सब बातों का खंडन नहीं मिलता लेकिन कई बातों का खंडन मिलता है तो अब प्रशन उड़ता है कि रामानोजाचारे इसलिए जब आप ये वीडियो जब आप देखते हैं गेविसरजन समाच के द्वारा दर्शन शास्त्रों के उपर ये चर्चा चल रही है हमारे विदान्त ही चल रहा है अभी तक क्योंकि विदान्त का विस्तार बहुत जादा हुआ अभी एक विदान्त पर और आएगा तो ये विदान्त का ही एक अंग है अद्वाइत और फिर विस्ता अद्वाइत फिर द्वाइत फिर द्वाइत फिर द्वाइत इस तरह से कई है चार पाँच भाग ऐसे आते हैं तो एक विडियो में बाकी सारे भागों को समिटा जाएगा लेकिन विशिष्टा द्वईत बहुत ही महतपूर्ण है गुण है इसको समझने के आवशक्ता है तो हमारी जो अध्यात्मिक समझ है वो विक्सित हो जाएगी अभी पीछे किसी ने प्रश्ण किया कि आप हमें बताएं कि कैसे परिक्षा के अंदर तो दिव्व सरजन समाज एक अध्यात्मिक संस्था है समाज में अध्यात्मिकता का प्रसार और सहीद विदी से लोगों को अध्यात्म समझाना अध्यात्म और धर्म को लेकर जो बाते प्रचलित है और जिसके कारण समाज भ्रमित रहता है उन बातों को समझाने का प्रयास करना अध्यात्मिक समझ पैदा करना समाज को देना अध्यात्मिक ज्यान से समाज को कोशित करना ये हमारा उद्धिश्य है दर्शन शास्त्रों की भी चर्चा इसी उद्देश से की जा रही है हम समझने का प्रयास करें कि हम इन बातों को समझ ले आपके अंदर एक अध्यात्मिक समझ हो और ये जो भी बाते हैं आपके अध्यात्मिक विकास में सहायक हो सके इस उद्दिश से बातों को रखा जा रहा है जो दर्शन शास्त्र के छात्र है PhD कर रहे हैं, MA कर रहे हैं, BA कर रहे हैं फिलोसफी के अंदर, इंडिन फिलोसफी में उनको भी इस विडियो से सहायता मिलेगी लेकिन हम अपने जो विचार यहां प्रस्तूत कर रहे हैं वो उनके पैटर्ल पर अधारित नहीं है कोशिश रहती है कि उनका भी जो विशय है पढ़ाई लिखाई वाला, वो भी कभर हो लेकिन वहां पर बातों को रखने का तरीका बहुत अलग है अगर आप फिलोसपी की बुक पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे रामानुजाचारे के जो विचार थे वो शंकर के विरुद थे आदिगुरु संकराचारे के विरुद थे जैसे कि रामानुजाचारे ने लक्ष बना रखा था कि आदि गुरु संकराचारे के हर विचारों का काट करना महापुरुष या भक्त जिने हम कहते हैं प्रभु के वो कभी यह लक्ष लेकर नहीं च लते हैं इधान रखिया हाँ, वो विकृतियों को जरूर दूर करते हैं और विकृतियों को दूर करने के लिए बार बार ऐसे महापुरुष इस धराधाम पर अवतरित होते हैं वो आते हैं अब अवतरित होना शंकर के विचारधारा में संकर के दर्शन में आदी गुरू संकराचारे के दर्शन में अवतार वादिका महत्वरी था ब्रह्म में कभी अवतरित रही होता इसलिए विशिष्ठा अद्वईत इसमें अवतार है इसमें इश्वर ही ब्रह्म है इसकी विशेष्था ये है और ऐसा कहने किया वो शक्त्या क्या पड़ी यदिपी इश्वर ही ब्रह्म है इस बात को मना तो आदिगुरू संक्राचारे का अद्वाइत भी नहीं करता लेकिर वो ये कहता है कि इश्वर का अस्थित व्यवारिक सत्ता में इश्वर सबसे बड़ी ताकत है शक्ति है लेकिन पार्मार्थिक सत्ता में ब्रह्म सरव्यापी है इश्वर सरव्यापी नहीं है लेकिन रामानुजाचारे के विशिष्ठा द्वाइत में क्या है इश्वर ही ब्रह्म है कोई अलग से ब्रह्म ना और ब्रह्म को निर्गुन अगर कहा गया है तो स्वामी रामानुजाचारे ने कहा कि निर्गुन कहने का अर्थ ये है कि उसके अंदर दुरुगुन नहीं है लेकिन गुण तो है गुण तो है गुण नहीं था इश्वर के अंदर इसलिए इश्वर गुनवान है ब्रह्म गुनवान है पहली बात इश्वर ही ब्रह्म है ब्रह्म इश्वर को अलग-अलग मत करो इश्वर गुनवान है निर्गुन मत कहो निर्गुन अगर कहा गया तो उसका तात्पर यह है कि उसके अंदर दुर्गुन नहीं है गुन है रा रामारुजाचारे का ब्रह्म व्यक्तित्ववान है उसके अंदर कोई भेद नहीं हो ता तिर प्रकार के बेद सजाती है विजाती है और स्वगत भेद लेकिन रामारुजाचारे ने कहा कि ब्रह्म के अंदर स्वगत भेद नेत है या तभी आदिगुरु संकराचारे के नुसार कोई भेद नहीं है तीनों भेदों में से किसी भेद के इस्थती वहाँ नहीं बनती है ब्रह्म में लेकिन रामानुजाचारे के ब्रह्म व्याख्या में स्वगत भेद है क्योंकि ब्रह्म ही जीव का रूप जीव के रूप में, इश्वर के रूप में, चित अचित और इश्वर के रूप में जीव ही है, इश्वर ही है, ब्रह्म ही है, ब्रह्म के तीन रूप बताए, तीन भाग बताए, इश्वर, चित और अचित, जीव और अचित, तो ये जो तीन भेद हैं, ये इश्वर के विसिष्टा अद्वई था ये जो था ये जो विचार धारा थी वास्तों में ये आई कीवा बहुत बड़ा कारण था और ये बहुत जरूरी था इसका आना लेकिन जब आप जो फॉर्मल स्टडी है फिलोसिफी की जो आप परिक्षा देने के लिए पढ़ते हैं आप कुछ आईस के त्यारी कर रहे हैं वहाँ पढ़ रहे हैं तो जब आप फॉर्मल स्टडी करें गया है क्योंकि यहाँ पर हमारे बताने का उद्देश अध्यात्मिक से हैं उनको मायवादी भी कहा जा रहा है कि वो जगत को माया मांते हैं क्योंकि माया का अस्तित्य नहीं सिवकार करते हैं रामारुजर चाहरे इस जगत को मिठ्या नहीं मांते हैं बहुत सुन्दर तर्क दिया उन्होंने इस बात पर कि रसी अंध्यकार में सर्प नजर आत लेकिन यह तो मिथ्या है, वो तो रसी है, वो सर्प नहीं है, यह बहुत बला तर्क था अधिगुरु संकराचारे के अद्वईतमत में, इसी प्रकार से यह जगत मिथ्या है, जब ज्यान की चक्षु खुलेंगे, आप जानेंगे, अंतरमुकी होंगे, ध्यान समाधी की अव मासमी कहना शुरू कर दिया, बिना उसे ध्यान समाधी तेख पहुंचे, कई तरह की विक्रतियां मायावाद फैलना शुरू हो गया, तो रामानुजाचारे ने कहा, स्वामी रामानुजाचारे का मत था, कि यह संसार माया नहीं है, जब रसी का तर्क आया, कि जिस प्रकार से रसी, तो वो तो मिथ्या है, वो तो रसी है, वो साप तो नहीं है, तो राब्बा सुंदर तर्क दिया, स्वामी रामा उनुजाचारे उन्होंने कहा, कि वो पुर्णता मिथ्या नहीं है, रसी के अंदर कुछ ऐसे गुन विद्यमान है, जिसके कारण वो सरप के समान दि तो वो पुर्णतर मिध्या नहीं है। अदभूत तरक शक्ति थी। रामा नुजय चारे का विक्तित्व अदभूत रूप से क्रांतिकारी विक्तित्व था। और समाज के अंदर एकर क्रांति लाकर रख दिया उस विचारदाराने। विजश्ठा अद्वाइत की विचारद वाले हैं। उसे निव पर फिर आगे कई विद्वान हुए, कई भक्त हुए, मादवाचारे हुए, निम्बकाचारे की भी चर्चा आती है, चैतन्य महाप्रभू हुए। उन सब ने उस पर चर्चा करनी शुरू की, उसका विस्तार होना शुरू किया। भक्ति का जो कॉं अचलो मान लिया हमने आधिगुरू संकराचारे की जो मत है कि ब्रह्म सत्यम जगन मित्या ब्रह्म वो गलत नहीं है, वो अपनी जगह पर बात सही है, लेकिन सारा फोकस उस नरगुन निराकार पर हो गया। जैसे आज भी बहुत बड़ा समाज आप हैं लोग, जो सीधा कह कहते हैं कि परमात्मा तो निराकार है, निरगुन है, इसी लिए आप वो वीडियो सुनिए, निरगुन निराकार के उपर, इश्वन निराकार या साकार इसी में कोशिश करेंगे, इस डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी जरूर जोड़ दिया जाएगा, वहाँ पर क्यो निराकार सुनिकार नहीं किया जा रहा है, क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि वो आपकी कल्पना मात्र है, बिना साधना के, बिना समाधी अवस्ता, इसलिए वेदांत, जो अद्वईत वेदांत है, उसकी पुर्णता योग से है, अस्टांग योग से है, तो शंकर के मत्में, शंकराचार के मत में जो मार्ग चाहिए उस ब्रह्म तक पहुचने का जो मार्ग था उस पर फोकस तो हुआ क्या कि बाते इधर से उधर होने लगी विवहारिक सत्ता में बाते हम कर रहे हैं जैसे कि माल लिजिए कि मेंड़ा कुए में है और वो ये कहे कि चारों तरप तो वा कि विक्रती सीधा हर चीज को माया कह देना कि संसार माया है ये माया है सब कुछ छोड़ो और उसमें कुछ ऐसे आडंबरी लोग भी हो गए कि सब का कुछ छुड़वा कर सारे कुछ ऐसे भी सादू हो गए जो कि दूसरों का छोड़वा कर अपने पास रख लेते सब कुछ तो कई तरह के विक्रती समाज में फैलनी शुरू हो गई किसके कारण जगत को माया बोल दो और ब्रह्म्न तो निर्गूर है निराकार है फिर क्यों किसी को पूझना क्यों भगवान को मानना क्यों देवी देवताओं को पूझना बहुत तरह की बाते लेकिन जब हम आदीगुरु संकराचार ने ये समझाने का प्रयास किया परमार्थिक सत्ता प्रतिभासि सत्या और वेवारिक सत्ता हम सब का ज़्यादा तरह समय वेवारिक सत्ता में बीटता है हम परमार्थिक सत्ता में नहीं रहते हैं वेवारिक में रहते हैं और हमें अगर अगर उस ब्रह्म्म तक पहुँचना है तो वेवहारिक सत्ता से प्रारम करना है और वेवहारिक सत्ता में इश्वर के सत्ता होती है इश्वर सगुन होता है इसलिए ये स्विकार करना चाहिए कि इश्वर ब्रह्म है और इश्वर भक्ती से प्राप्त होता है बस यही बात रावनुज चारे समझाना चाहिए जो ब्रह्म तक पहुँशना चाहता है उसे इश्वर की प्राप्ति करनी पड़ेगी अगर इश्वर ब्रह्म में भेद है यद पि विश्ष्ठा अद्वाइत में रामानुजाचारे की विचारधारा में विश्ष्ठा अद्वाइत की विचारधारा म इश्वर और ब्रह्म को एक ही बताया गिया है यह दपी आधी गुरु संकराचारे के विचारधारा में अद्वईत मत्में इश्वर ब्रह्म को अलग-अलग बताया गिया है ब्रह्म को पारमार्थिक सत्ता में माना गिया है और इश्वर को वैवाहरिक सत्ता में माना गिया ह लेकिन यहां सत्ताओं का दूसार वो है लेकिन ये बात अध्वईत मत्विस्विकार करता है कि वेवहारिक सत्ता में इश्वरी सबसे बड़े शक्ती है और विशिष्टा अद्वईत इसी बात पर फोकस करता है वो नहीं जाता पारमार्थि सत्ता में क्या है प्रतिवासि सत्ता ये ये जो विवहार में है विवहार में है कहने का अर्थ समझे क्या विवहार में है जैसे कि मानिये की सब्ध क्या है क्या सुर्योदय होता है क्या सुर्यास्त होता है सब्ध पूछी तो सुर्योदय और सुर्यास्त नामक कोई घटना नहीं गड़ती सुर्योदय सब्ध का अर्थ क्या हुआ सुर्य का अस्त होना लेकिन सुर्य देव ना कभी उदै होते हैं और ना ही सुर्य देव कभी अस्त होते हैं लेकिन इस विवहारिक जगत में जहां हम रहते हैं जहां हमारा अस्तित्व है इस धर्ती के उपर धर्ती घूमती है इस कारण से हमें क्या नजर आता है सुर्य उदै हो रहा है और सुरियास्त हो रहा है अगर हम अंदरच्छी सक्ता की बात करें संपुल ब्रमान्डी सक्ता की बात करें तो वहाँ पर कोई सुरियोदे और सुरियास्त हो रहा है लेकिन इस धर्ती पर जहां पर हम रहते हैं आप दिल्ली में रहते हैं आप यूपी में रहते हैं आप मद्द प्रदेश में रहते हैं आप बैंगलोर में रहते हैं आप जहां भी रहते हैं वहाँ पर तो सुर्योदे और सुर्यास्त हो रहा है और आप अपने सारे दिन के नियम इसी सुर्योदे और सुर्यास्त पर ही बनाते हैं सारे नियमों को आ बनाते हैं नियमों का पार्ण करते हैं सुर्योदे और सुर्यास्ति के अनुसार यदपी सत्र तो यह है कि सुर्योदे और सुर्यास्त नामक खटना नहीं करते हैं सुर्य देव ना कभी उदय होते हैं और ना कभी अस्त होते हैं लेकिन वेवहरिक्ता में तो है ना वेवहरिक इसलिए उन्होंने सारा फोकस किया विवहारिक जगत पर क्यूंकि आपको कर्म अगर मा लेजिए आपको पारमार्ति सत्ता तक पहुँचना भी है तो काम तो विवहारिक सत्ता से सुरू करना पड़ेगा न यहाँ से फोकस हट गे रहा अज्जयतवादियों का और कई हुए जो खुला मो बोलते हम ब्रह्मास्मी माही ब्रह्म हूं सारा जगती ब्रह्म है सब कुछ माया है संसार मा अरे भाई जब भूख लगेगी तो खाना मत खाओ बोल दो कि खाना भी माया है शरी भी माया है तो भोजन करने के जवरत ही क्या है एक मुझे एक संत मिले उन्होंने उनसे ऐसी चर्चा चल रही तो मैंने ही उनको कह दिया बहुत समय पहले की बात, आज से 20 साल पहले की बात मैंने उन्हें कहा कि आत्मा ही सकते है, फिर शोप क्यों करना चाहिए, जगत तो मिथ्या ही है, शरीर तो नश्वर ही है लेकिन जब शरीर पे डंडे पड़ेंगे, शरीर पे डंडे पड़ेंगे, कोई सुईया चुब होए, तो बोल दो की आत्मा सकते है, शरीर नश्वर है, तो क्या ऐसा बोल देने से शरीर का दर्द खतम हो जाएगा, तकलीव खतम हो जाएगा आप जब तक पारमार्थिक सत्ता में प्रवेश नहीं कर जाते, तब तक आपकी वेवहारी की सत्ता है, वेवहारी की जगत जो है, उसकी जो समस्यां हैं, वो खतम नहीं होने वाली, वो रहेंगे आपके सत्ता है जब सारी समस्याए विद्धमान है तो अहम ब्रह्मासमी कहने से क्या हो जाएगा संपुन संसार तो माया है संपुन संसार तो नश्वर है ऐसा कह देने से क्या हो जाएगा बस यही मुख्य कारण था विशिष्ठा अद्वाइत के पीछे विशिष्ठा अद्वाइत की जो विचार धारा का जो विकास हुआ रामानुजा चारे के द्वारा वो लोग एही समझाना चाहते हैं और प्रभू की भक्ती करो मन को एकागर करो ध्यान उपासना और भक्ती रामानुजा चारे के विचार धारा के अनुसार ध्यान उपासना और भक्ती ये तीनों एक दूसरे के प्रायवाची है। योग और भक्ती में कोई इंतर नहीं आप योग सुत्रों को पढ़िए और नारत भक्ती सुत्रों को पढ़िए पतंजरे योग सुत्रों को पढ़िए आपको बहुत सावन जिस से मिलेगा दोनों में एक जैसी बाते मिलेंगे दोनों में इसलिए रामा नौजाचारे की भक्ति, योग, उपासना इन सब शब्दों इप्रावाची शब्द है भक्ति करना आवशक है प्रेम, प्रभू से प्रेम होना जरूरी है और जब प्रभू से प्रेम तमीं सद्द होगा, जब प्रभू गुनवान होगा इसलिए नारायन, श्रीहरी, श्रीहरी की भक्ती का प्रादुर्भाव हुआ कि इश्वर गुणवान है, वो सुन्दर है, वो अत्यंद सुन्दर है, अत्यंद गुणवान है उसका ध्यान करो, जब तक गुण नहीं होगा, तो ध्यान किसका करोगे पहले ही उसको निर्गुन कह दोगे तो ध्यान किसका करोगे बिना जाने अज्ञानता वस प्रभू को निराकार कह देना ये गलत है बस रामा नुर्जचार यही बात समझाना चाहते थे और आप दिविसरजन समाज के तरक सुन ले इश्वर सकार या निराकार के बारे में त उनकी कलपना है कि इश्वर निराकार है क्यों? क्योंकि जो वास्तों में निराकार है उसकी तो कलपना भी संभव नहीं है तो एहम ब्रह्मास में कहना इश्वर को निराकार कहना मातरे कलपना है जब तक आप अपनी साधना से पारमार्थिक जगत में प्रवेशना कर जाओ पारमार्थी जगत तूरिया अवस्था चतुश्पाद जो कि मांडो के उपरिशत के लिया ख्याम बताया गया आप वहां तक ना पहुचाओ आप काला तीत ना हो जाओ आप जागर्त स्वप्रिसुश्प्ति से परे की जो अवस्था है जो चतुश्पाद है जब तक आप उसका साच्छात कारना कर लो तब तक आपका पारमार्थिक जगत में प्रवेश नहीं है और जब तक प्रवेश नहीं है तो ये कहना कि ब्रह्म निर्गुन है निराकार है एक कलपना मात्र है बस और कुछ नहीं है यही बात रामानोर अचारे समझाना चाहते थे और इसी लिए विसिष्ठा द्वईत का प्रादर भाववा उन्होंने कहा कि इश्वर गुनवान है उसके अंदर अभेत भी है वो व्यक्तित्यवान है वो व्यक्तित्यवान होगा गुनवान होगा तभी तो उसका ध्यान होगा वहारिक सब्ता में ये बात बिलकुल सटीक है सौपरतीस सटीक है वज्यानिक है वज्यानिक तक है जब तक किसी वस्तु के अंदर गुड़ नहीं होगा तो आप ध्यान किसका करोगे वह हाँ ध्यान करते-करते ये बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट तब होगा या विश्य जब हम योग दर्शन पर चर्चा करेंगे इसलिए सबसे आखरी में योग दर्शन पतंजली के योग दर्शन पर चर्चा होगी और हम अपने चायों के मादले हमसे सबसे ज़्यादा विस्तार पतंजली के योग दर्शन का ही करेंगे उसे बहुत इस पश्ठ होगा किस प्रकार से तो कि पतंजली ने सब कुछ अपने अंदर समाया हुआ है कैसे जब हम उस पर आएंगे तो हम हाँ वहाँ पर भी विक्रती है अनुयाईयों में जो योग के अनुयाई हैं उनके अंदर जो योग दर्शन की बाते करते हैं जो पतंजली की बाते करते हैं उनमें विक्रतिया हैं फोकस सिर्फ कुछ चज्यों पर हो जाता है बाकि जितनी बाते पतंजली ने बताई हैं उस पर नहीं होता तो बस यही केस था जिसके कारण से विशिष्टा अद्वई थे रामानुजा चारे का उद्देश्य आधी गुरू संकरा चारे का खंडन नहीं था बस वो वेवहारिक बाते करना जाते हैं कि वेवहारिक सत्ता में आओ जहां बैठे हूँ वहां देखो अगर हम यह मान ले और यह बात सत्य भी है कि ना तो सुरे उद्दय होता है ना ही सुरियास्त तो क्या हम रात को जगना और दिन में सोना सुरू कर देंगे नहीं सोने का सही समय यह दिपी सुरी अपनी जगह पर है पिर्थिर के घुमने के तारा नहीं ऐसा घटित हो रहा है लेकिन हमारे वेवहरिक जगत में जिस जगत में हम रहते हैं वेवहरिकता में यह दिखाई देता है कि सुरियोदय होता है और सुरियास्त होता है इसलिए हम अपने दिन के नियम उसके रुशार बनाते है उसी प्रकार, इश्वर गुनवान है वो अवतरित भी होता है वो अवतार भी लेता है श्री हरी का अवतार होता है नारायन अवतार धर्ण करते है इसलिए रामा रोजाचारी विजश्टा अध्वैत जो आया बस इतना ही सब कुछ है और इसके आगे कुछ नहीं है तो गलत होना शुरू हो जाएगा बाते गलत होने शुरू हो जाएगे जहाँ पर किसी खास चीज को हमने नहीं समझा, पूरी बात को नहीं पकड़ा, आदिय दुरी बात पकड़ी तो शुरुवात, योग की शुरुवात, ध्यान, उपासना, भक्ती की शुरुवात विवहारिक जगत में भक्ती संबव है और उसी भक्ती से कोई पारमार्थिक जगत में प्रवेश करेगा ब्रह्म की सप्ता में कोई प्रवेश करेगा इस बात को समझना जरूदी इस तथे को जानना जरूदी है इसलिए ये कह देना कि ये माया है वो माया है सनसार नश्वर है बात सही है गुलत भी नहीं है लेकिन विवहारिक्ता में जहां आप जी रहे हो पंच भूतों से बने इस शरीर में जहां आपको भूक लगती है जहां आपको प्यास लगती है ये कहने से सिद्ध नहीं हो जाएगा कि संसार नश्वर है और ब्रहमज़त है यह कहने मातर से इसकी सिद्धिन आपको प्राप्ठ हो जाएगी आपको कुछ साधनाय करने पड़ेगी आपको भक्ती भी करने पड़ेगी इसलिए भक्ती और ध्यान में जब ये विशिष्टा द्वईत जो मत्त है रामानुजाचारे का वो यह कहते हैं कि भक्ति और ध्यान में अंतर नहीं है उपासना भक्ति ध्यान ये तीनों एकी चीज है बिलकुँ सकते बात है ध्यान और प्रेम में भी कोई अंतर नहीं है प्रेम के अंदर भी व्यक्ति एकी भाव हो जाता है जिससे वो प्रेम करता है अपने प्रेमी के लिए वो एकी भाव हो जाता है दूसरा भाव उसके मन में नहीं रहता और ध्यान क्या है? एकी भाव होना ही ध्यान है सब्त तो यह है इस ध्यान के विशे पर अलग-अलग चर्चाएं योग सत्रों की जब चर्चा होगी योग दर्चंकी तो उसमें हम करेंगे इसलिए विशिष्टा अद्वाइत को लोग ये समझते हैं कि ये काट है संकर के जब फिलोसपी की बुक पढ़ेंगे आप जो अपचारी का अध्यान होता फॉर्मल स्टडी जो होता है उनिवरसिटी के अंदर कॉलेज़ों के अंदर जो में फिलोसपी जो लोग करते हैं या एम फिल करते हैं तो उसमें वो उसको उसी ढग से पढ़ते हैं कि रामानुजाचारे ने आदिगुरु संकराचारे के बातों काटा काटा नहीं था जो विक्रतियां आ गई थी उसके उसके खिलाफ उनकी मुहीम जो थी जो करांती थी वो उनके खिलाफ थी विक्रतियों के उसी बातों को पकड़कर विक्रतियां बुद्ध के शुन्यवाद में भी यही था इसलिए सब्तिख्याती वाद रामानुजाचारे में सब्तिख्याती वाद शुन्य ख्याती वाद की जगा पर सब ते ख्याती वाद रखा शुन्य वाद को उनने स्विकार में किया था बुद्ध के तो गुणवान है प्रभू गुणवान है श्री हरी गुणवान है उनकी भक्ति करो, जब तक उनके अंदर गुण नहीं होगा, उनका ध्यान कैसे करोगे, उनकी भक्ति कैसे करोगे, एक ही भाव कैसे होगा, जब तक ध्यान असिद्ध नहीं होगा, तब तक समाधी कहां से घटित होगी, तो ये कई है, तो ये विशेश बात ये आती है, कि रामनोजचारे कभी स्विकार में करते हैं, वो नहीं चाहते कि कोई आदमी ये माने कि वो इश्वर बन जाएगा, वो स्वयम भगवान बन जाएगा, नहीं वो उनके सादरश्य हो सकता है, और जब उसे मुक्ष प्राप्त होगा, तो वो ब्रह्म के सादरश्य हो जाएगा, लेकिन ब्रह्म नहीं हो जाएगा, रामनोजचारे का ये तर्क था, उनके सादरश्य हो जाएगा, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि इस विवहारिक जगत में कोई मनुष्य ये माने कि वो भगवान है, वो स्वयम नहीं भगवान है, अगर स्वयम को ही ब्रह्म मान लेगा, तो ब्रह्म को प्राप्ति करने के आवशक्ता कहे पर और यही समाज में हो रहा था आहम ब्रह्मास में कहकर ही काम चल रहा था कि हम ही ब्रह्म है तो बड़ी बाते कह देना कई बार विवहरिक्ता में नहीं होती है बहुत बड़ी बाते कह देना विभारिक्ता में जो होती है, वो बाती को चवार होती है, और इसीलिए वो नहीं कहना चाहते थे, कि लोग अपने आपको ही ब्रह्म मानन, नहीं, हमें ब्रह्म ब्रह्म से छोटे हैं, हमें ब्रह्म नहीं है, हम भगवान नहीं है, हमें भगवान के भक्ति करना ही, हमें हadem सी और विशेष्ठा थी आधि गुरु संक्राचार ले नरायन का महत्व party tomorrow लें प्रहु का महत्व। है प्रहु उसे प्रेम करने का मैत, अपनी भावनाव को एकागर कर दो प्रभु की चर्णों में, श्री हरी के नाम में, सुमरन में, एकागरता को स्थापित करो, एक मत हो जाओ प्रभु के साथ, तो भक्ती का प्रादुरुभा हुआ, भक्ती का कॉंसप्ट आया समाज के सामने, के अंदर यादो प्रकाश कोई सथे, यह यमुनाचारेजी के शिश्य थे, उनके पास गए, लेकिन कहते हैं कि वो मायावादी थे, विदानती के अनुएई तो थे, लेकिन अद्वईती के अनुएई थे, और संसार को माया बताना सब कुछ माया है, इश्वर में माया है, देवी देवता, माया है, सब कुछ माया है, उनकी पीछे मत भागू, लेकिन वेवारेज जगत में तो सारी सक्तिया हैं ना, वेवारेज जगत में देवी देवता भी है, मिमानसा दर्शन जो यग्यहवन की चर्चा करता है, उसमें भी यही बात को सिलकार ने है, कि वेवा पर कुमारिल अचारी कुमारिल भड़न ने करम कांड की बत्चरचा की है उसके अंदर छे प्रकार के करम कांड बताएगे तो वेवहरी की जगत में क्या है तो वेदानत का जो वेवहरी के पक्षर था उसको उजागर करना ये विजश्ठा अद्वाइत के मार्द्यम से ये का दर्बुन कहके पीछे हट जाना और लोग समाज भ्रमित हो रहा था रामानुजाचारे को ऐसा लगा और इसी लिए उन्होंने अपने गुरु से ही शास्त्रार्थ किया यादो प्रकाश को ही जो थे यमुनाचारे के शिश्य थे उन्हीं को ही उन्होंने खंडित किया और उन्हीं से पता चला कि यमुनाचारे उन्होंसे मिलना चाहते और अपने गुरु के गुरु एक तरह से गुरु के गुरु हुए यमुनाचारे की कहने पर रामानुजाचारे ने स्वामी रामानुजाचारे जी ने ब्रह्मसुत्र की भाष्य का बचना की ब्रह्मसुत्र उपनिशिदों को मुख्यस्तान विसिष्ठा अद्वित में भी प्राप्त है उसका अधार भी उपनिशरी था लेकिन उन बातों को रखने का तरीका अलग था वो अद्वित मत्र के परचारकों की तरह नहीं था इसलिए उन्होंने यादो प्रकाश की बातों का खंडन किया और कहते हैं खंडित होने कारण वही जो की मायावादी थे अब यहाँ पर घटित क्या होता है घटना बड़ी सुन्दर कथा आती है कि जो यादो प्रकाश थे यवनाचारी के शिष और रामानोजचारी की गुरू हुए वो तो उन्होंने एक शड़यंत्र किया कि रामानो परेमगदूर मैपने सुना होगा परेमगदूर जहां परकेमगदूरी जहां राजीग गांदी जी जहां परगैट थे और वहाँ पर उनकी दिहानत्र क łat था तो परेमगदूर की रामानोजचारी वहां से काशी और उस समय जब साधन नहीं हुआ करतें ता आस तो ट्रेन जलती है अवाई जाज उड़ते हैं साधन नहीं हुआ करते हैं तब उस समय वो पैदल चलकर यात्रा होती है और ये प्लानिंग होती है ये खड़े अंत्र होता है याद्व प्रकाशा की रामारों चुचारे का वध करवा दे हैं कि ये अद्वाइत मत को नहीं मानता तो यही विड़ंबना तो थी बाद्धमत के साथ पूरा बाद्धमत को मानने वाले जो अन्युआई थे वो राजनिती में लगे वे थे राजनिती में लिपते थे और शड़े अंत्र करते थे बुद्ध के सिध्धानतों के विरुद हो गए थे और जैसी याद्व प्रकास के मन मे आया कि मैं इसकी हत्या करवा दूँगा तो समझे कि आदिगुरु संकराचारे के विदिरु विर्ध हो गए तो सिर्फ नाम का नाम की माननेता है नाम के है अद्वेतवादी तो क्योंकि आदिगुरु संकराचारे ने ऐसा कोई खड़े अंतर ने किया अपनी हर बात को काया प्रवेश्व का प्रमानित किया कि वो है क्या इसलिए जो महापरुश्व प्रमानित करते हैं उनको शड़यंत्र या इस तरह के हत्कंडों की आवशक्ता नहीं पड़ती है यादो प्रदाश ने शड़यंत्र किया लेकिन वो बात पता चल लगी रामनों रेजारे को काशी पहुँचने के बाद वहाँ से वापिस शलते हैं और मातर एक रात में यहाँ पर पहुचने के लिए महीनों लगे थे एक रात में दुबारा प्रमानित्र आती है कुछ इश्वर के ऐसी करपा होती है कथा उसके पीछे फिर यमुनाचारेजी के पास जाना लेकिन जब तक पहुंशते हैं तब तक उनके ऐसी कथा आती है कि मुर्तु ये कथा का विशा है उनके जीवन की लेकिन जो मुख जो विचार धारा थे विजश्टा अद्वईत की बहुत ही महत्वण थी कुछ समय में उसको समझना बहुत जरूरी था इसलिए भगवान को निराकार कह देना गलत है गलत है वे वहरे के जगत में बिलकुल गलत है जब तक आप समाधी ध्यान समाधी की अवस्ता को नहीं प्राप्त करते और उसके पहले निराकार कहते रहन और कोई प्रयास नहीं करना उसे ध्यान समाधी तेक पहुँचने का तब तक कहना गलत है यही इसी बात को रखने के लिए आदी गुरु संकराचार ने विवेक चुडा मनी में बहुत सुन्दर लिखा है जिस प्रकार औशधी का ना शब्द रटने से व्यादी दूर नहीं कर लेगा यादी गुरु संकराचार ने समझाया है लेकिन अद्वत वादियों का फोकस उस बात पर ना होकर सर्फ इस बात पर था कि ब्रह्म पूर्ण सत्ता है, निराकार है, निर्गुन है इसलिए किसी को मत मानू माया है, इश्वर भी माया है, भगवान भी माया है, देवी देवता माया है ये सारी माया भी बाते हैं, नश्वर बाते हैं, परिवरतनशील है, मिथ्या है, जगन मिथ्या है, ब्रह्म सत्यम है इन बातों को लेकर मात्र समाज में इसका प्रसार करना लेकिन खुद इसके अथार्थ तक नहीं पहुचे तो लाब गया आपने परमारतिक सत्ता में प्रवेशी नहीं किया और रटे जा रहे हैं कि ब्रह्म ही सरव्यापी या ब्रह्म निराकार है निर्पुन उनके लिए ही ये इश्वर साकार या निराकार जो इसको समझना चाहते हैं जरूर उसको सुने इश्वर साकार या निराकार को आपको समझना है तो हमारा उद्धिश अध्यात्मिक समझ को विक्सित करना है समाज में हम अध्यात्मिक्ता अपने अंदर कैसे हम उसका प्रवेश करा सके उसको हम विक्सित कर सके हमारे अंदर हमारी चेतना कैसे विक्सित हो सके इसलिए इन सभी कॉंसेट को आपके समख्ष रखा जा रहा है और जो अध्यान कर रहा है अपचारिक अध्यान कर रहा है दर्शन शास्त्रों का वो भी इनको सुनेंगे तो उनका भी concept clear हो जाएगा वास्त विक्ता है क्या वो भी समझ जाएंगे क्या रामनोद चारिया वो क्या आवशक्ता पड़ी आधिगुरु संकराचारिया अध्यात्मत्य के विचारों का खंडन करना उनके दथ्यों को खंडन करने का आवशक्ता क्या पड़ी तो ये समझने की आवशक्ता है तो हम जाने समझे बने रहे साथ में और ये चैनल देव पसंद आये, लाइक करे, लोग करते हैं, कहने के भी जुरूत नहीं पड़ती है वैसे, लेकिन करते हैं तो अब हो थी अच्छी बात है, ज्यान का प्रसार हो, जो समाज में जो भ्रम है, भक्ती को लेकर, अध्यात्म को लेकर, धर्म को लेकर, उसको खंडित करना, इस चैनल क का विकास करेंगे, और जितना आप अध्यात्मिक जीवन का विकास करेंगे, उतना जीवन आपके लिए सरल होगा, जीवन जीना उतना सरल होगा, जीवन उतना उतिकर्ष्ट होगा, जीवन उतना शांदार होगा, उतना प्रकाशवान होगा, तो हमें अपने जीवन को प्र और फिरे दसमाही, कभीय साथ कहते हैं, हाथ में तो माला गुम रहा है, लेकिन मन दसो दिशाओं में गुम रहा है, जबरदस्ती नहीं है, भक्ती जबरदस्ती का विश्य नहीं है, अध्यात में जबरदस्ती का विश्य नहीं है, सही चीजों को समझना है, सही बात को कुछ बगवान से प्रेम करते हैं, कुछ लोग माया से प्रेम करते हैं, कुछ लोग सिध्धियां प्राप्त करने के लिए जब करने में लगे हैं, तो हमें ये सिध्धी मिल जाए, वो सिध्धी मिल जाए, तरह-तर की बाते हैं, तो तरह-तर की भ्राम कितते हैं, लोग भ्रमित हो ज चाहते हैं और बहुत कुछ सुख प्राप्त करना चाहते हैं, उनका जीवन सुखी नहीं हो परता, बस यही दुरुभाग के पूर ले हैं, और हमारा उद्धिश्य है, कि इस सभी बातों को समझते हुए हम चलेंगे, तो हमारा जो जीवन के प्रती जो समझ है, उसमें सुधा हो जाएगा, वो सुधरेगा, विकसित होगा, तो अध्याक्मिक्ता के विकास से यह सब संभा हो पाएगा, तो इसी के साथ आज के विचारों को हम यहां पर विशिष्ठा अद्वईत को समझाना, उसकी समझ को उसकी विश्य में बताना, इस विडियो का उद्श्य था, औ और आगे द्वईत, बाद, द्वईता, द्वईत, नित्य भेदा भेद क्या है, इस पर चर्चा होगी, और फिर नयाय वैशिषिक, सांख और योग पर चर्चा होगी, इस प्रकार से यह शडदर्शन का विश्य पूर्न होगा, फिर बुद्ध महावीर के उपर भी चर्च के लिए होगा, एक Spirituality को समझ, एक Spiritual Understanding को Develop करने के लिए होगा, तो ये उद्वईष्य से ही इन दर्शन शास्त्र के विशय को रखा जा रहा है, तो इसी के साथ विचारों को विराम देखते हैं, धन्यवाद.